स्वागत है आप सभी का Tech Study ITI इस चैनल पर। आज जिसमें हम ITI के ग्रीवेंस से रिलेटेड बात करेंगे। ये बहुत पहले का हमने एक स्क्रीनशॉट रखा हुआ जब आपके ग्रीवेंसेस कितने पेंडिंग थे कहाँ पे। तो अभी जो है अभी लेटेस्ट हम लोग अपडेट देखेंगे। बहुत से बच्चों के, बहुत से ट्रेनीज़ के जो ग्रीवेंसेस हैं Approve हो गए हैं। तो ये जो डेटा आप देख रहे हैं ना, इसमें भी बहुत सारा चेंजेज हुआ है। जैसे अभी आप यहाँ देख रहे हैं कि पेंडिंग विद NPIU कितना है, ट्वेल्व के, ठीक। पेंडिंग विद SPIU कितना है, फोर के, ठीक। पेंडिंग विद नोडल या SPIU कितना है, टेन के। तो इसमें बहुत सारे चेंजेज हुए हैं। स्पेशली जो NPIU और SPIU का डेटा है उसमें बहुत से ग्रीवेंसेस अपडेट हो गए हैं। तो आपका भी हुआ है कि नहीं, तो हमको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जिनके ग्रीवेंस अपडेट हो गए हैं NPIU से, उनका तीन से चार दिन में सर्टिफिकेट भी डाउनलोड हो जाएगा, ऐसी भी अपडेट है। तो आइए आपको दिखा देते हैं अभी का डेटा कि अभी कितने ग्रीवेंस बाकी हैं। यहाँ पे आपने देख लिया होगा टोटल, यहाँ अगर देखेंगे प्रोफाइल जो क्लोज हुए थे छत्तीस सौ पाँच थे। अब लेटेस्ट हम लोग देखेंगे तो हम आ गए यहाँ पे N C V T M I S के पोर्टल पे, जो हम आपको एक अपडेट दे रहे थे कि अगर आपका जो ग्रीवेंस है वो अपडेट हो गया है तो आपका क्या होगा, NPIU से अपडेट होने के तीन से चार दिन के अंदर आपका सर्टिफिकेट जनरेट हो जाएगा। तो आप ज़रूर ट्रेनिंग प्रोफाइल से Check करिएगा। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं ग्रीवेंस डैशबोर्ड पे चल के कि अभी क्या है डेटा। तो आप कंपेयर कर पाएंगे कि अभी केस में डेटा जो है वो अप्रूवल का डेटा जो है वो क्या है, उसका संख्या जो है उसकी वो बढ़ चुकी है। यहाँ पे आप क्लियरली देख पाएंगे। अभी ये देखिए कितना हो गया है, अड़तालीस सौ एक, ठीक। पहले कितना था ये, थर्टी एट हंड्रेड के आसपास था, थर्टी एट हंड्रेड समथिंग था। मतलब एक हज़ार जो प्रोफाइल ग्रीवेंसेस हैं वो अभी रिसेंट में क्लोज किए गए हैं। अप्रॉक्स दो हफ्ते पहले हमने वीडियो बनाया था और दो हफ्ते पहले का स्क्रीनशॉट है। तो इस दो हफ्ते में ट्विटर पे भी एक कंप्लेन कैंपेन चला था कि इतने टाइम हो गए, आपने बोला था कि इतने दिन में ग्रीवेंसेस Approve हो जाएंगे और तीन महीने होने को आ रहे हैं, अभी तक Approve नहीं हुआ है। तो उसका भी काफ़ी असर इस पर हुआ है। आप लोगों ने भी काफ़ी सपोर्ट किया था ट्विटर पे, सभी यूट्यूब चैनल्स का, हमारा भी और भी यूट्यूब चैनल्स का। तो यहाँ पे अभी आप देखिए क्या है, जो वो ट्वेल्व के था अभी कितना बचा है, ट्वेल्व के का घट के कितना हो गया अभी इलेवन के, ठीक, ग्यारह हज़ार बचा है। यहाँ देखिए pending with S P I U जो कि कितना था, फोर के था, अभी फोर के से काफ़ी कम हो चुका है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे अप्रॉक्स ये टू के के आसपास बचा, नहीं दो हज़ार के आसपास Approve हुए हैं SPIU से। हाँ, एक चीज़ जो नोडल से है, जनरली नोडल के केस में जो है वो अभी तक उसमें कोई चेंज नहीं दिख रहा है। तो जिन भी कैंडिडेट्स का नोडल में था, नोडल में उनको जाकर डॉक्यूमेंट्स जमा करने थे, उसके बाद उनका ग्रीवेंस Approve होता। तो आपका भी ग्रीवेंस Approve हुआ है या नहीं हुआ है, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपका क्या चीज़ का ग्रीवेंस था और अभी तक आपका Approve हुआ या नहीं हुआ। नहीं, अगर बहुत से ट्रेनी जैसे हैं तो कल से हम लोग क्या करेंगे, फिर से एक बार ट्विटर पे हम लोग टैग करेंगे डीजीटी को और हम लोग उनसे रिक्वेस्ट करेंगे या उनको बताएंगे कि अभी कितनी परेशानी हो रही है ग्रीवेंस क्लोज ना होने से, जिसकी वजह से हमारे मार्कशीट और सर्टिफिकेट नहीं आ रहे हैं, हमारी अप्रेंटिसशिप मिस हो रही है, हमारी जॉब्स की वैकेंसीज मिस हो रही हैं। तो इस प्रॉब्लम को देखते हुए आप जल्दी से जल्दी इसको भी सही करवाने की मतलब आप कोशिश कीजिए या करवाइए। तो ये एक अपडेट देनी थी आपको ग्रीवेंस से रिलेटेड। कमेंट में ज़रूर बताइएगा किनके किनके ग्रीवेंस Approve हुए हैं और किसका ग्रीवेंस Approve होने के बाद मार्कशीट और सर्टिफिकेट डाउनलोड हुआ, वो भी प्लीज़ ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, जिससे कि और भी जो ट्रेनीज हैं जिनका नहीं हो रहा है या कोई प्रॉब्लम है उनको भी ये चीज़ें पता चले। और अगर कोई कमेंट करता है किसी चीज़ से रिलेटेड और आपको उसके बारे में पता है तो आप उस पर रिप्लाई ज़रूर कीजिएगा प्रॉपर मैनर में, कमेंट बॉक्स में, आ, सही लैंग्वेज का ही इस्तेमाल करते हुए। कई बार क्या होता है कि आप लोग लड़ जाते हैं आपस में, वो नहीं करना है। सभी हम लोग आपस में भाई ही हैं, स्टूडेंट ही हैं सभी आपस में, तो ये चीज़ें आपको नहीं देखनी। आप सभी आपस में भाईचारे के साथ ही अगर रिप्लाई करेंगे कमेंट बॉक्स में, या कोई भी आपका सवाल हो या कोई भी आपको कंप्लेन भी करनी हो तो आपकी जो लैंग्वेज होनी चाहिए वो काफ़ी सही होनी चाहिए कमेंट बॉक्स में। ऐसा कई बार देखा जाता है कि आपका गुस्सा होता है, कुछ होता है, आप किसी को अजीब लैंग्वेज में बात कर देते हैं कमेंट में, तो उस तरह से आप कोई भी कमेंट मत करें वीडियो पे, वो एक अच्छी बात नहीं होती एक पढ़े लिखे एजुकेटेड ट्रेनी के लिए, स्टूडेंट के लिए। तो thank you very much, यही एक छोटी सी अपडेट आपको देनी थी। कमेंट करके आपको ज़रूर हमको अपडेट कीजिएगा कि आपके साथ क्या हुआ है अभी। Thank you very much.